दोस्तो आज तक आपने बहुत सारे अजीब गरीब जानवरों को देखे होंगे कोई भी आज में अपने पूरी जीओम ने बहुत सारे जानवरों को देख पाता है लेकिन कुछ जानवर ऐसे होते हैं जिसे हर कोई नई देख पाता क्योंकि यह इतने दुड़लब होते हैं जिने क्यों नसीव वाले लोग ही देख पाते हैं अगर आज की इस वीडियो में आप आ गया हैं तो आप उन्हीं नसीव वाले लोगों में से एक हैं तो वीडियो में के बने इस पहले आपसे बहुत सितने ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंतों तेक जुड़ दिखेगा क्योंकि आज की यह वीडियो काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं ग्लोकस अट्लांटिक दोस्तों यह समुदर में पाई जाने वाले सबसे सुन्दर जानवरों में से एक है इस जीव की लंबा एक चार से पांस इंस तक होती है आपको जनका है रानी होगे कि यह क्रियेचर अपने से ज्यादा बड़े और जहरीले जानवरों को अपना सिकार बना लेता है इसे यह भी बहुत ही जड़े जहरीला हो जाता है यह क्रियेचर काफी रियर होते हैं लाइन टेल मकाव एक बहुत ही दूरलब एस्पीसिस है जो कि इंडिया के वेस्टर नेरिया में पाए जाता है इसके नमिस के टेल के वज़े से रखा गया है इस बंदर के गरदन पर बहुत ही घने बाल होते हैं जो इन्हें लायन के लुक देते हैं यह बंदर दिखने में भीहदिया कर सकते हैं लायन टेल मकाव हमेशा ग्रूप में रहना पसंद करते हैं यह जनवर इतनी रेयर होते हैं कि इनकी संखिया मात्र पूरी दुनिया में 4,000 बची है रेट पांडा दोस्तों पांडा इस दुनिया में पाए जाने वाले सबसे खुबसूरत जानवरों में से एक है पांडा अधिकांस ब्लाक और वाइट कॉम्बेनेशन के होते हैं लेकिन क्या अपने कभी रेट पांडा को देखा है नहीं न दरसल इंडिया के सीगीमर और अधिक कमी आई है और यह बिहादी रियर हो गया है इस फिस को आज तक बहुत ही कम दोगों नहीं देखा होगा आपको जानका है है कि यह मानन निर्मित फिस है क्योंकि इस फिस को साइंटिस्टों ने क्रोस ब्रीडिंग द्वरा बनाया है यह मुस्त लिए अपनी खास सीर के बुदर से जानी जाती है इनके सीर पर एक बड़ा सा बोल जैसी सनरचना होती है इस फिस को जारा तरदोग अपने घर में पानला पसंद करते हैं जिसके कारण इसका प्राइज भी अधिक है तो दूस्तों यह धरती पर पाई जाने वाले कुछ भी है दियानों की अदिल